Hello and welcome, this is doctor Aakriti और आप हैं मेरे साथ Dikshant IAS के इस खूबसूरत प्लेटफॉर्म पे। Hello and good evening everyone, good evening, good evening. चलिए स्टार्ट करें फिर। सो, हमारा आज का टॉपिक जो होने वाला है वो है फसल उत्पादन एवं प्रबंध प्रबंधन। So crop production and management, crop production and management, ये टॉपिक है हमारी एट्थ की NCERT का चैप्टर नंबर वन पढ़ने वाले हैं। ओके, सो अभी तक हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया है? सिक्स्थ खत्म कर लिया है, सेवेंथ की बायो खत्म कर ली है, एट्थ से आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। सो आज हम लोग पढ़ेंगे crop production and management. Chapter काफी इजी है, काफी इजी चैप्टर है। इसमें आपको जो जो पॉइंट्स बताने हैं, NCERT की लाइंस जो एग्जैक्ट लाइंस होती हैं और जहां से आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं वो भी आपको बताई जाएंगी। ठीक है, वो सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग कि क्रॉप किसको कहते हैं। ठीक है, क्रॉप किसको कहते हैं, क्रॉप किसको, क्रॉप यानी कि फसल किसको कहा जाता है। तो हमेशा याद रखना कि एक ही प्लांट, एक ही तरीके का प्लांट, एक ही तरीके का पौधा जब एक बहुत ही बड़े क्षेत्र में, जब एक बहुत ही बड़े क्षेत्र में क्या किया जाता है, उगाया जाता है, तो उसको क्रॉप या फसल का नाम दिया जाता है। जब एक ही प्रकार का पौधा बहुत बड़े क्षेत्र में क्या किया जाता है, उगाया जाता है, तब उसको क्रॉप का नाम दिया जाता है। ठीक है, ओके। क्रॉप आपके दो तरीके के हो सकते हैं, rabi <coughs> crop and kharif crop, है ना। क्रॉप्स आपके दो तरीके के हो सकते हैं, रबी और खारिफ। ठीक है, तो दोनों के बारे जानते हैं क्या होता है। बहुत छोटी सिंपल सिंपल सी चीजें हैं जो आप लोग पहले भी पढ़ते आए हैं। तो सबसे पहले अगर खारिफ क्रॉप की बात करें, खारिफ क्रॉप की बात अगर करें तो ये रेनी सीजन यानी कि बरसात के मौसम में क्या किए जाते हैं, बोए जाते हैं। ठीक है, बरसात के मौसम में बो, <coughs> बोए जाते हैं, जैसे कि ग्राउंडनट है ना, सोयाबीन, पैडी। क्यों बोए जाएंगे भाई उस समय, उस समय क्यों बोए जाएंगे? जाहिर सी बात है इनको ज्यादा पानी चाहिए, है ना, इनको ज्यादा पानी चाहिए, जल की मात्रा इनको ज्यादा चाहिए, खास तौर पे धान को, पैडी को, इसीलिए ये इस टाइम पे क्या होंगे, बोए जाएंगे। आमतौर पर इंडिया में बारिश का जो मौसम होता है वो जून से सितंबर तक होता है, है ना। इंडिया में, अपने इंडिया में जून से सितंबर तक जो होता है, जून से सितंबर तक।
आपका बारिश का मौसम होता है, ठीक है। तो उसी समय ये खरीफ क्रॉप क्या होते हैं, उगाए जाते हैं, ठीक। आगे चले, नेक्स्ट कौन सा आ जाएगा? नेक्स्ट आ जाएगा आपका रबी क्रॉप। ओके, तो खरीफ क्रॉप हो गया, अब कौन सा आएगा आपका रबी क्रॉप। और रबी क्रॉप, रबी क्रॉप कब ग्रो किए जाएंगे, कब सो किए जाएंगे? ये सो किए जाएंगे विंटर में, विंटर सीजन यानी कि ठंड के मौसम में, अक्टूबर से मार्च तक। अक्टूबर से मार्च के बीच में क्या होंगे, ये सो किए जाएंगे। जैसे कि वीट, वीट यानी कि गेहूं, ठीक, मटर, सरसों, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हो गए, ठीक है। ये सारे <coughs> इसके अलग-अलग क्या हो गए हैं, एग्जाम्पल्स हो गए हैं। तो रबी क्रॉप <coughs> एंड खरीफ क्रॉप, ये दो तरीके के क्रॉप्स हैं, ठीक। सिंपल, सब छोटी क्लासेस से आप लोग पढ़ते आए हैं। रबी क्रॉप ठंड में उगाए जाते हैं और खरीफ क्रॉप <clears throat> rainy season में। तो अक्टूबर से मार्च में आमतौर पे ये उगाए जाएंगे, ठीक है। अक्टूबर से मार्च में ही ठंड जो है वो शुरू हो जाती है, तो उसी समय, उसी समय ये जो रबी क्रॉप्स हैं ये क्या होंगे, ये उगाए जाएंगे, ठीक। चलिए अब देखिए, किसी भी एग्रीकल्चर प्रैक्टिस में जब आप खेती करते हैं तो आप कुछ स्टेप्स का क्या करते हैं, ध्यान रखते हैं, है ना। आप कुछ स्टेप्स का ध्यान रखते हैं, आप कुछ क्या करते हैं, चीजों का ध्यान रखते हैं। तो कौन-कौन सी चीजें हैं, कौन-कौन सी चीजें हैं उनके बारे हम बात करेंगे। सबसे पहले, सबसे पहले एग्रीकल्चर प्रैक्टिस यानी कि जो खेती की जाती है, सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ सॉइल यानी कि मिट्टी जो है तैयार की जाती है। सबसे पहले सॉइल का प्रिपरेशन, प्रिपरेशन किया जाता है यानी कि मिट्टी तैयार की जाती है, ठीक है। तो एक एक करके हम ये सारे स्टेप्स को देखेंगे कि किस स्टेप में क्या किया जाता है। सबसे पहले आपने क्या किया, आपने मिट्टी तैयार की, ठीक है, मिट्टी को हल्का किया, ठीक। मिट्टी को हल्का करते हो उससे क्या होता है, हल चलाते हो, मिट्टी को हल्का करते हो, इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि उसमें एक तो देखो आपको पता है कि आपकी जो सॉइल यानी मिट्टी की जो सबसे <coughs> ऊपर वाली लेयर होती है उसमें सबसे बढ़िया क्या, एक तो धूप भी आएगी और जो भी अंदर फर्टिलाइजर और जो भी चीजें होती हैं वो टॉप लेयर में होती हैं। तो जब आप मिट्टी को हल्का करते हो या उसको मिक्स करते हो तो एक तो आप टॉप लेयर ऑफ सॉइल के साथ सारे सॉइल को मिक्स कर रहे हो, सारी मिट्टी को मिक्स कर रहे हो, और क्या कर रहे हो आप, जब मिट्टी हल्का कर रहे हो तो उसके बीच में क्या है, उसके बीच में स्पेस क्रिएट हो जाएगा हवा के लिए, ठीक है, ताकि जो जड़ें हैं, ताकि जो पौधे की जड़ें हैं वो बहुत और डीपली जा पाए अंदर, मिट्टी में और गहराई में जा पाए, और उन पौधों को भी क्या मिले, उन पौधों को भी क्या मिले, ऑक्सीजन अच्छा खासा मिले।
ठीक है। इसके बाद आप क्या करते हो, आप क्रॉप को सो करते हो, यानी बुआई जिसको आप कहते हैं। उसके बाद आप मेन्योर एंड फर्टिलाइजर ऐड करते हैं। आज की क्लास में हम जानेंगे कि खाद और उर्वरक में क्या फर्क है, ठीक है, खाद और उर्वरक में क्या फर्क है उसके बारे में भी जानेंगे। उसके बाद तो अब आप जानते हैं कि बार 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 अगर उस सॉइल का प्रयोग किया जा रहा है, मिट्टी का प्रयोग किया जा रहा है खेती के लिए, तो धीरे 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 उसके पोषक <coughs> धीरे धीरे उसके न्यूट्रिएंट्स यानी कि पोषक तत्व क्या होंगे, नष्ट हो जाएंगे, है ना। धीरे धीरे उसके पोषक तत्व नष्ट हो जाएंगे। इसीलिए आप खाद और उर्वरक डालते हैं ताकि सॉइल का जो न्यूट्रिशन है, जो उसका पोषण है, वो बना हुआ रहे। इसके बाद आता है इरिगेशन, जहां पे आप क्या करते हैं, सिंचाई करते हैं, है ना, पानी डालते हैं, सिंचाई करते हैं। उसके बाद जो आपकी फसल उगेगी उसके साथ कुछ वीड भी होगा। वीड हम किसको कहते हैं, अनवांटेड प्लांट, जो हमें नहीं चाहिए, जो हमें नहीं चाहिए और वो भी अगर उग गए आपके क्रॉप के साथ तो क्या होगा। क्लास में क्या होता है, क्लास में अगर जो बच्चे पढ़ रहे होते हैं उनको डिस्टर्बेंस होती है। यहाँ कमेंट सेक्शन में भी आप देखते हो कई बार जब आप लोग पढ़ रहे होते हो और कोई स्टूडेंट डिस्टर्ब करना शुरू कर देता है, बार बार स्पैम करना शुरू कर देता है, तो आप लोग लिखते हो कि क्लास को डिस्टर्ब मत करो, है ना, वो आपका समय खराब करते हैं। ठीक उसी तरह जब प्लांट, जब आपके क्रॉप के साथ, आपकी फसल के साथ जब वीड उग जाएगी तो क्या होगा, वो क्रॉप को डिस्टर्ब करेगा, है ना, वो क्रॉप को क्या करेगा, डिस्टर्ब करेगा, ठीक है। और क्या है, अब वो भी वीड भी तो प्लांट है, अनचाहा है, लेकिन उसको भी क्या चाहिए, उसको भी पोषक तत्व चाहिए। तो कहीं ना कहीं उसका एक कंपटीशन रहेगा, उसका क्या रहेगा, एक कंपटीशन रहेगा उस मेन आपके क्रॉप के साथ, आपकी फसल के साथ, ठीक है, ओके। इसके बाद हम क्या करेंगे, हार्वेस्ट करेंगे, यानी कि जो बोया है उसको काटेंगे, सो कटाई होगी। इसके बाद आखिरी में क्या होगा, स्टोरेज यानी कि भंडारण, स्टोरेज यानी कि भंडारण। तो ये सब स्टेप्स हैं आपके एग्रीकल्चर में और इन सभी के बारे आज की क्लास में हम जानेंगे, ठीक है, इन सब के बारे में आज की क्लास में हम जानेंगे, <clears throat> ठीक है। तो सबसे पहले, सबसे पहले क्या किया जाता है, सॉइल को तैयार किया जाता है। प्रिपरेशन ऑफ सॉइल यानी मिट्टी को आप तैयार करते हैं, ये सबसे पहला स्टेप है और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप भी यही है। इसमें करते क्या है, कुछ नहीं, सारी चीजें जो आपको बताई वहीं पीछे लिखी हुई है कि क्या करते हो आप, मिट्टी को हल्का करते हो, ठीक है, आप मिट्टी को हल्का करते हो ताकि क्या हो, एक तो देखो टॉप लेयर में सबसे ज्यादा पोषक तत्व होते हैं, सॉइल की जो टॉप लेयर होती है उसमें सबसे ज्यादा पोषक तत्व होते हैं, आप उसको मिक्स करते हो, आप उसको मिलाते हो कि सारे पोषक तत्व आपस में मिल जाएं, ठीक है। और जो रूट है, जो जड़ है, वो और गहरी, वो और गहरी क्या हो, वो और गहरी मिट्टी में जाए, और जब वो मिट्टी में गहराई में जाए तब भी वो आराम से उसको ऑक्सीजन मिल पाए, है ना, तब भी आराम से वो क्या करे, आराम से वो सांस ले पाए, आराम से उसको ऑक्सीजन मिल पाए। तो ये सारी चीजें, ये सारी चीजें होती हैं किसमें, प्रेपरेशन ऑफ सॉइल में, ठीक है, प्रेपरेशन ऑफ सॉइल में ये सारी चीजें होती हैं। बात करते हैं कि मिट्टी हल्का करने से और क्या होता है। एक तो चीज मैंने आपको बताई कि रूट्स और डीपली जा सकते हैं, जो उसके रूट्स हैं वो बहुत डीपली जाएंगे, आराम से ब्रीथ कर सकते हैं। और दूसरी चीज जो आपको पढ़ा चुकी हूँ, अर्थवॉर्म, अर्थवॉर्म है ना, अर्थवॉर्म यानी कि केंचुआ, जिसको फार्मर्स फ्रेंड या किसान का दोस्त कहा जाता है। तो केचुआ को क्यों कहा जाता है फार्मर्स फ्रेंड या किसान का दोस्त? केचुए को इसलिए कहा जाता है क्योंकि आपको मैंने बताया था कि इसकी जो स्लाइम लेयर होती है वो भी फर्टिलाइजर का काम करती है, ठीक है। और ये जो चलता है, इसके चलने से भी मिट्टी में क्या होती है, मूवमेंट होती है, जिसके वजह से हवा की आवाजाही, हवा की जो आवाजाही क्या होती है, बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। आपको मैंने वर्मी कंपोस्टिंग, आपको मैंने वर्मी कंपोस्टिंग भी बताया था, है ना, आपको मैंने वर्मी कंपोस्टिंग के बारे भी बताया था, ठीक है, ओके। सो वर्मी कंपोस्टिंग क्या था, याद करो कि जब इसके साथ, जब इसके साथ मिलकर, जब इसके साथ मिलकर क्या हो रहा था, अर्थवॉर्म के साथ मिलकर आप क्या कर रहे थे, एक तरीके का खाद बना रहे थे जो नेचुरल तरीके से मिल रहा था, है ना। तो ये सब, ये सब होगा, इन सब में आप क्या कर रहे हैं, आप मिट्टी को, मिट्टी का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, आप मिट्टी का क्या कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, डन। आगे चले, आगे चले हम लोग, चलिए अब आ जाओ किस पे, प्लाउइंग यानी कि खेत की जोताई करना। अब सुनो यहाँ पे, इसको किससे किया जा सकता है, इसको एक हल से भी किया जा सकता है। आप सबने देखा होगा, आप सबने देखा होगा कि जो जानवर होते हैं उनकी, उनकी मदद से भी किया जा सकता है, या ऐसे ट्रैक्टर से भी किया जा सकता है, है ना, या ऐसे ट्रैक्टर से भी किया जा सकता है। तो जब इस तरह के ट्रैक्टर से किया जाएगा तो ये काम फास्ट हो जाएगा, है कि नहीं, ये काम ज्यादा जल्दी से होगा जब इस ट्रैक्टर का प्रयोग किया जाएगा। आप अगर हाथ से करो हो तो जाएगा वो, लेकिन थोड़ा सा स्लो होगा, और इन मशीन के साथ क्या होगा, वही चीज ज्यादा फास्ट होगी। ये कहलाता है टिलिंग, टिलिंग या प्लाउइंग। ये क्या कहलाता है, टिलिंग कहलाता है, ठीक है। ये क्या कहलाता है, टिलिंग के नाम से जाना जाता है। Okay, this is known as, English में टिलिंग इसको कहते हैं या प्लाउइंग कहते हैं, ठीक है। और जो चीज यूज होती है, अभी मैं आप पिक्चर दिखाऊंगी आपको, ये, ये प्लाउ कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है, प्लाउ। ये देख रहे हो, ये, ये चीज जो यहां पर बंधी हुई है ये शाफ्ट के नाम से जानी जाती है। इसको एक सेकेंड कलर चेंज करूं, इसको हम शाफ्ट कहते हैं, इसको हम शाफ्ट कहते हैं। और ये देख रहे हो मिट्टी, ये जो चीज, ये वाली चीज जो है ये जाएगी किसके अंदर, मिट्टी के अंदर।
ठीक है, ये जाएगी मिट्टी के अंदर। ठीक, अब हर जगह पर, हर जगह पर क्या हर जगह पे खेत में क्या होता है कि जो मिट्टी होती है वो एक लेवल की नहीं होती, वो समतल नहीं होती, कहीं पर उठी हुई हमेशा उबड़ खाबड़ होती है, हमेशा वो क्या होती है, उबड़ खाबड़ होती है, समतल नहीं होती। तो इसीलिए, इसीलिए क्या किया जाता है, इसीलिए किया यह जाता है कि पहले लेवलिंग की जाती है, यानी उस चीज को समतल, जो पूरी मिट्टी है उसको लेवल कर दिया जाता है, लेवलर के माध्यम से उसको समतल कर दिया जाता है, एक लेवल पे कर दिया जाता है। ठीक है, क्या होगा उससे, ताकि जो भी आप खाद मिक्स कर रहे हो, जो भी आप खाद मिक्स कर रहे हो वो सब कुछ क्या हो, यूनिफॉर्म हो, एक तरीके, ऐसा ना हो कि एक जगह ज्यादा हो गया एक जगह कम हो गया। ठीक है, तो वो <coughs> पूरी चीज को क्या किया जाता है, पूरे उस मिट्टी को क्या किया जाता है, उसकी लेवलिंग की जाती है, उसको समतल कराया जाता है। ठीक है, तो ये सब कुछ पहले हो जाता है, है ना। खेत में बीज डालने से पहले, खाद डालने से पहले ही ये सारी चीजें क्या की जाती हैं, एक जैसी की जाती हैं। ठीक है, ओके, चलिए आगे चले। मेन टूल्स कौन सा कौन सा होता है, ठीक है, मेन टूल्स, टूल्स यानी कि कौन कौन सी मशीनें इस्तेमाल होती हैं। ठीक है, कौन कौन सी मशीनें इस्तेमाल होती हैं। पहली चीज तो आपको बता दिया हल, दूसरी चीज होती है कुदाल, और तीसरी चीज होती है कल्टीवेटर। कल्टीवेटर वही उस ट्रैक्टर मशीन के माध्यम से। ये क्या होगी, ये बहुत फास्ट होगी, ये क्या होगी, ये बहुत फास्ट होगी। ठीक है, तो ये प्लाउ जिसको हल कहते हैं, और दूसरी चीज क्या है आपकी कुदाल। ये जो आप देख रहे हो बेंट प्लेट, ये जाता है मिट्टी के अंदर। ठीक है, ये जो बेंट प्लेट है ये जाता है मिट्टी के अंदर। ठीक, सिंपल सिंपल सी चीजें हैं, ये ऐसी चीजें हैं कि बेसिक चीजें हैं। I think आप में से अधिकतर लोगों को ये सारी चीजें ऑलरेडी पता है। इसको बस हम एक रिवाइज करवा दे रहे हैं, एक रिविजन करवा दे रहे हैं, ताकि आपको बस थोड़ी सी चीजें दिमाग में फिट हो जाए। अदरवाइज ये ऐसी चीजें हैं, एग्रीकल्चर की बेसिक चीज है, सबको ही, सबको ही आइडिया होता है इसके बारे, है ना। क्योंकि अगर हम कोई पर्टिकुलर बायो का चैप्टर पढ़ रहे होते तो उसके बारे लगता है कि नहीं चलो शायद नहीं पता होगा, बट ये एग्रीकल्चर ऐसी चीज है कि खास तौर पे जो भारत में रहने वाले लोग हैं, हम लोग, हम लोग सबको थोड़ा बहुत तो आइडिया जरूर होता है, नहीं? जो किसान है उनको तो ऑब्वियसली पूरा आइडिया होगा, पर जो लोग शहर में भी रहते हैं फिर भी इन चीज़ों को समझ सकते हैं। ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो हमारे दिमाग के ऊपर से जाए। चलिए अब आ जाइए एक एक करके प्लाव, प्लाव यानी कि हल के बारे जानते हैं कि ये काम क्या-क्या करता है। तो टिलिंग का काम तो करता ही है, ठीक है, टिलिंग का काम तो करता ही है, इसी के माध्यम से, इसी के माध्यम से आप फर्टिलाइजर भी ऐड कर सकते हैं, उर्वरक भी ऐड कर सकते हैं, उर्वरक भी मिला सकते हैं। और जो वीड हैं, जो अनचाही, जो अनचा <coughs> जो अनचाहे प्लांट्स हैं, जो अनचाहे चीजें हैं, उनको भी आप हटाने का काम कर सकते हैं। तो हल के काफी सारे, हल के क्या हैं, हल के काफी सारे यूजेस हैं, काफी सारे उपयोग हैं। ठीक, डन, आगे चले, चलिए सिंपल है, फटाफट ये खत्म हो जाएगा। अब हल का काम समझ गए, कुदाल के बारे जानते हैं। कुदाल भी क्या करेगा, वीड हटाने में काम करेगा और मिट्टी को हल्का करेगा, है ना, मिट्टी को हल्का करेगा। ठीक, ओके, चलिए आगे आ जाइए। सोइंग पे, क्या सोइंग पे आते हैं। सोइंग पे यानी कि बुआई करना, ठीक है। पहली चीज अब हम लोगों ने वहां पे बात कर ली, अब बात करते हैं किसकी, सोइंग की बात करते हैं। तो सोइंग यानी कि बोना, इसका क्या मतलब है? क्या आप ऐसे बीज बोना चाहोगे जो क्या करे, फसल उसका फले ही ना? क्या आप ऐसे बीज बोना चाहोगे जिसका फसल फले ही ना? नहीं, कोई नहीं चाहेगा। तो किसान भी क्या करते हैं, वो भी यही चाहते हैं कि वो हेल्दी सीड्स को सो करें, जो क्या करे, जो हेल्दी सीड्स को क्या करे, सो करें, ऐसा किसान चाहते हैं। Okay, so they want to sow what, healthy seeds. ठीक, ओके, क्लियर है, सिंपल सी बात है, कोई बहुत ही इसमें आ, सोचने वाली बात नहीं है। अब होता क्या है कि ये फनल इस्तेमाल किया जाता है, है ना, ये फनल इस्तेमाल किया जाता है और इसी में, इसी में क्या होता है, इसी में सीड्स डाले जाते हैं और ये सीड्स यहाँ पर, ये जो चीज़ क्या होती है, यहाँ पर नुकीली होती है, यानी कि पॉइंटेड होती है, और सारी सीड्स जो हैं यहीं पर गिरते हैं, है ना, मिट्टी में गिर जाते हैं। तो ये तरीका होता है क्या करने का, सीड्स सो करने का। सीड्स सो करने का क्या होता है, ये एक तरीका होता है। ठीक है, समझ गए सब? चलिए ओके, आ जाओ यहाँ पे आ जाओ। सो सीड ड्रिल का भी इस्तेमाल किया जाता है खेती में बहुत बार। अब देखो सीड, सीड सिलेक्शन तो इंपॉर्टेंट है ही कि आप ऐसे सीड्स चुनेंगे, आप ऐसे सीड्स चुनेंगे जो क्या दे, जो बढ़िया फसल दे, राइट। अब सीड, सब सीड को पास पास तो उगा नहीं सकते, सब सीड को पास पास उगा दोगे तो क्या होगे, वो आपस में लड़ पड़ेंगे ना, जाहिर सी बात है। सनलाइट, सारे रिसोर्सेज सारे सीड्स को मिलने चाहिए, इसलिए सारे सीड को आप एक जगह पर नहीं डाल सकते, एक जगह पर नहीं डाल सकते, दोनों के बीच में कुछ डिस्टेंस होना चाहिए, कुछ दूरी होनी चाहिए।
तो ये सीड ड्रिल का प्रयोग किया जाता है किसकी मदद से? ट्रैक्टर की मदद से, ताकि जितनी भी सीड्स हैं, ताकि जितनी भी सीड्स हैं वो क्या हो, वो थोड़ी थोड़ी दूरी पर, थोड़ी थोड़ी दूरी पर रखी जाएं, ठीक है। थोड़ी थोड़ी दूरी पर क्या करें, रखी जाएं, वो बिल्कुल एक जगह सारी इकट्ठी ना हो, ठीक है। और एक जगह पर इकट्ठी होगी तो क्या होगी, चिड़िया बस मस्त मजे में उड़ते हुए आएगी और उठा के खा जाएगी, ठीक है। पर वही सारी चीज जो अलग-अलग, जो अलग-अलग जगह पर क्या हो, अलग-अलग जगह पर ऐसे फेंकी हुई है, तो वहां पर बर्ड्स से के जो चिड़िया हैं उनके खाने का खतरा भी कम होगा, ठीक। और टाइम तो बचेगा ही अपना। कोई भी चीज अगर मशीन से की जाएगी तो जाहिर सी बात है ज्यादा जल्दी काम होगा रादर देन, रादर देन आपके हाथ से काम करने से। आगे चले, सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। <clears throat> चलो, मैन्योर, फर्टिलाइजर, ये सारी चीजें ऐड करेंगे, ठीक है। मैन्योर और फर्टिलाइजर सब चीजें ऐड करेंगे। क्यों ऐड करेंगे? क्योंकि आपको बताया मैंने कि उसी मिट्टी में बार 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 आप क्या कर रहे हैं, बार बार आप फसल उगाए जा रहे हैं, तो धीरे धीरे उस मिट्टी, धीरे धीरे जो है उस मिट्टी का, धीरे धीरे उस मिट्टी में जो भी न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व हैं, वो लूज होते चले जाएंगे, वो लूज होते चले जाएंगे, वो उनकी हानि होती चली जाएगी। ताकि वो चीज़ मेंटेन रहे, इसीलिए क्या ऐड किया जाता है, मेन्योर और फर्टिलाइजर ऐड किया जाता है, खाद और उर्वरक ऐड किया जाता है। अब इनमें खतरनाक ज्यादा कौन है, जल्दी से बताओ, कौन ज्यादा खतरनाक है, फर्टिलाइजर या मेन्योर? फर्टिलाइजर या मेन्योर? फर्टिलाइजर, यस चेतना, फर्टिलाइजर जो है, फर्टिलाइजर वो ज्यादा नुकसान देगा, ठीक है। फर्टिलाइजर, उर्वरक वो ज्यादा नुकसान देगा। क्यों? क्योंकि अगर बारिश होगी, बारिश होगी और बारिश के पानी के साथ, बारिश के पानी के साथ क्या होगा, वो फर्टिलाइजर बह जाएगा बहुत बार पास के किसी नदी में, तालाब में, और वहां पर वाटर पोल्यूशन कर सकता है। तो फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर क्या कर सकता है, बहुत ज्यादा नुकसानदायक भी है, ठीक है। फर्टिलाइजर जो है वो बहुत ज्यादा नुकसानदायक भी है, ठीक है, ओके। चलिए, सो फर्टिलाइजर और मैन्योर में क्या अंतर है ये करके देखेंगे, पहले इंग्लिश में देखेंगे फिर हिंदी में देखेंगे, ठीक है। फर्टिलाइजर क्या है, मैन मेड है, ठीक है, मैन मेड है इसीलिए खतरनाक है। मैन्योर क्या है, नेचुरल सब्सटेंसेस से बनता है, प्लांट और इन सारी चीजों को सड़ा कर बनता है, तो नेचुरल है, प्राकृतिक है। फर्टिलाइजर फैक्ट्री में बनता है, मैन्योर खेतों में भी हो सकता है। फर्टिलाइजर सॉइल को ह्यूमस नहीं देता, याद है आपको लास्ट क्लास में मैंने ह्यूमस बताया था।
याद है लास्ट क्लास में आपको ह्यूमस बताया था कि जो मिट्टी होती है, जो मिट्टी होती है वो बहुत डार्क कलर की होती है, जो ह्यूमस कहलाती है, ठीक है। और मैन्योर क्या करता है? ह्यूमस देता है। फर्टिलाइजर रिच होता है एनपीके में, नाइट्रोजन, क्या, पोटेशियम एंड फॉस्फोरस, एनपीके में रिच होता है, राइट। और ये क्या है? मैन्योर इसमें रिच नहीं होता है। तो बस एक जगह मात खा गया, बस एक जगह मात खा गया ये, ठीक। चलो अब हिंदी में भी पढ़ ले। फर्टिलाइजर यानी कि उर्वरक जो है वो क्या है? मानव निर्मित है, ठीक है, मानव के द्वारा निर्मित है। और ये क्या है? प्राकृतिक पदार्थ है। ये फैक्ट्री में होता है, ये खेतों में भी बनाया जा सकता है। इसके, इसमें ह्यूमस प्राप्त नहीं होती, इससे आपकी ह्यूमस प्राप्त होती है, ठीक है। इसमें एनपीके है, बस एक ही है कि इसमें एनपीके, ये तीन पोषक तत्व हैं और इसमें नहीं है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि खतरनाक कौन है, खतरनाक कौन है, खतरनाक है आपका कौन सा? फर्टिलाइजर यानी उर्वरक। क्यों? क्योंकि केमिकल से बना होता है ना, बहुत सारे केमिकल से बना होता है, ठीक। ओके, आगे चले, आगे चले। नेक्स्ट अब आ जाता है इरिगेशन। इरिगेशन का मतलब क्या है? इरिगेशन का मतलब है कि आप जो पानी डालते हैं, आप जो पानी, अगर हम आसान सिंपल शब्दों में बात करें तो पानी का डालना, थोड़े थोड़े इंटरवल पर पानी का डालना, आपके फसलों के ऊपर पानी का डालना क्या कहलाता है? इरिगेशन या सिंचाई के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब इरिगेशन करने के बहुत सारे तरीके, कुछ ये ट्रेडिशनल तरीके हैं, है ना, कुछ जो क्या है ये लंबे समय से आ रहे तरीके हैं, मोट, चेन पंप, ढेकली और ये सारे जो बहुत लंबे समय से, लंबे समय से ट्रेडिशनल चले हुए आ रहे हैं। फिर कुछ मॉडर्न वाले आ गए हैं, आपको मैंने ड्रिप इरिगेशन बताया था, है ना, कुछ ड्रिप इरिगेशन बताया था आपको कि ड्रिप इरिगेशन में बूंद बूंद करके सीधे पौधों की जड़ों तक पड़ता है। ड्रिप का मतलब ही क्या है? बूंद बूंद, है ना। सो ड्रिप इरिगेशन करके, ड्रिप इरिगेशन के माध्यम से, ये तो स्प्रिंकलर सिस्टम है, ठीक है, ये क्या है? ये आपका स्प्रिंकलर सिस्टम है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, बहुत अलग-अलग डायरेक्शन में इसकी पाइप लगी हुई है और ये स्प्रिंकलर सिस्टम है जो आपके कॉफी प्लांटेशंस, गार्डन वगैरह में ये इस्तेमाल हो सकता है पानी डालने के लिए, ठीक है। जहां पे आप देख रहे हो कितनी दूरी में, कितनी दूर दूर में आराम से ये पानी इसके माध्यम से निकल रहा है, आराम से यहाँ पे छिड़काव हो रहा है, ठीक है। ये है आपका ड्रिप इरिगेशन जो मैंने आपको बताया था। यहाँ पर क्या हो रहा है, वाटर कंजर्वेशन बहुत बढ़िया से यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली, डायरेक्टली, डायरेक्टली पाइप के माध्यम से पौधे के जड़ों पे ये सीधा पानी जा रहा है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? कुछ होगा ही नहीं डाउट।
तो ये सारे तरीके थे। अब आखिरी क्या है भाई, वीड से रक्षा करना, यानी कि तो वीड से रक्षा कैसे करेंगे भाई, बहुत सारे तरीके हैं। क्या कि वीड को या तो हटा ही दो, है ना, एक तो हल क्या कर रहा था, वीड को हटा दे रहा था, ठीक है, नहीं तो क्या कर सकते हैं, वीडीसाइड डाल सकते हैं जो वीड को मार दे, जो वीड को क्या करे, मार दे, ठीक है। तो वीड है क्या, अनडिजायरेबल प्लांट, है ना, जो आपको नहीं चाहिए। जैसे हमारे कमेंट सेक्शन में कुछ अनडिजायरेबल लोग आ गए हैं, कुछ वीड आ गए हैं, जो वैसे ही आपके क्रॉप के साथ भी क्या आ जाएंगे, कुछ वीड आ जाएंगे, ठीक। तो जैसे कमेंट सेक्शन में हमने वीडिंग कर दी, वीडिंग कर दी यानी वीड को हटा दिया, तो वैसे ही यहां पर क्या करेंगे, यहां पर भी वो प्रक्रिया वीडिंग कहलाती है, यानी वीड को हटा देना। निराई क्यों जरूरी है, वीड को हटाना क्यों जरूरी है? सबसे पहली बात तो वो नुकसानदायक है, ठीक। कुछ वीड जो होते हैं वो ह्यूमंस के लिए बहुत ज्यादा क्या होते हैं, खतरनाक होते हैं। यस, न्यूट्रिशन भी लेगा। यस संगीता श्रेष्ठा, बिल्कुल सही, वो क्रॉप का, वो फसल का न्यूट्रिशन भी लेगा, ठीक है। तो इसीलिए उसको निकाल देना, उनको हटा देना जरूरी है। तो वीडीसाइड सब लोग रेडी रखो, है ना, वीडीसाइड रेडी रखें ताकि वीड को हटा के फेंक दिया जाए, ठीक है। क्या क्या तरीके हो सकते हैं, क्या क्या तरीके हो सकते हैं वीड से बचने के लिए? चलिए, प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स जरूरी है, तो क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए? करना ये चाहिए कि जब भी, जब भी आप बीज बोएं, बीज बोने से पहले टिलिंग किया जाए, है ना, बीज बोने से पहले टिलिंग किया जाए और उसी वक्त, उसी वक्त वीड्स को हटाकर फेंक दिया जाए, ठीक है। यहां पर क्या किया है कि बीज बोने से पहले ही, बीज बोने से पहले ही जब हम टिलिंग कर रहे थे, टिलिंग कर रहे थे उसी समय, उसी समय वीड जो भी उगे हुए थे उनको पूरी तरह से काट दिया जाए, ठीक है, उनको पूरी तरीके से काट दिया जाए, ठीक, ओके। चलिए, पेस्टिसाइड क्या होंगे रोशन कुमार? जो पेस्ट को मारेंगे वही पेस्टिसाइड, CIDE का मतलब ही होता है मार देना। पेस्ट का मतलब पेस्ट, तो पेस्ट को जो मार दे वो क्या हो गया, वो हो गया पेस्टिसाइड, वो हो गया पेस्टिसाइड, ठीक। चलिए, और क्या तरीके हैं? आप खुरपी से इनको हटा सकते हैं, है ना, खुरपी से हटा सकते हैं, सीड ड्रिल से हटा सकते हैं। ये तरीके हैं वीड हटाने के कि खुरपी से हटा दो या किससे हटा दो, सीड ड्रिल से हटा दो, या फिर कुछ वीडीसाइड्स यूज कर लें, ठीक है। अब ये वीडीसाइड देख रहे हैं ये कैसे स्प्रे कर रहा है, लेकिन क्या आप देख रहे हो कि स्प्रे करते टाइम, स्प्रे करते टाइम क्या हो रहा है, इसने अपना मुंह ढका हुआ है, है ना, स्प्रे करते टाइम इसने अपना मुंह ढका हुआ है। क्यों इस तरह से मुंह ढका हुआ है?
क्योंकि ये जो हो सकता है, हो सकता है आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम, आपके श्वसन तंत्र के लिए क्या होगा, हानिकारक होगा। ठीक है, श्वसन तंत्र के लिए क्या होगा, हानिकारक होगा। ठीक है, तो उससे बचने के लिए, उससे बचने के लिए क्या होगा, इसने अपना मुंह ढक रखा है। ठीक है, ये क्रॉप्स के लिए नुकसानदायक नहीं होंगे, ये सिर्फ और सिर्फ वीड को मारेंगे, लेकिन ये आपके हेल्थ के लिए नुकसानदायक हो सकते हैं। तो जो आपको क्या लेना है, प्रिकॉशन लेना है, वो प्रिकॉशन आपको इस्तेमाल करना जरूरी है। ठीक है, चलिए अब आ जाइए हार्वेस्टिंग पे। हार्वेस्टिंग का मतलब क्या होगा? हार्वेस्टिंग का मतलब है फसल की कटाई। तो फसल जब पूरी तरह से उग जाए तो उसकी कटाई करनी होगी, है ना, उसकी कटाई करनी होगी। तो कटाई कैसे करेंगे? बिल्कुल जमीन के पास जाकर उसकी कटाई करेंगे। बिल्कुल जमीन के पास जाकर क्या होगी, उन फसलों की कटाई की जाएगी। ठीक है, सिकल का प्रयोग करके, है ना, ये सिकल दरांती का उपयोग करके इनकी कटाई की जाएगी। या अगर बहुत तेजी से काम चाहते हो, बहुत तेजी से काम चाहते हो तो क्या इस्तेमाल करोगे, मशीन, हार्वेस्टर मशीन का इस्तेमाल किया जाएगा। अगर तेजी से काम चाहिए तो हार्वेस्टर मशीन इस्तेमाल की जाएगी। ठीक है, चलिए ओके, अब आता है थ्रेशिंग। हार्वेस्टिंग हो गई, थ्रेशिंग। थ्रेशिंग का मतलब क्या है? थ्रेशिंग का मतलब है कि जो वो अंदर से जो वो चीज है, जो आपका फसल है, उसको बाकी चीजों से अलग करना, है ना, जो आपकी मेन फसल है उसको बाकी चीजों से अलग करना। इसको हिंदी में मड़ाई कहते हैं, हिंदी में मड़ाई कहते हैं। ओके, हिंदी में क्या कहेंगे इसको? मड़ाई कहेंगे। वह प्रक्रिया है जिसमें कटी फसल की फलियों को दाने, फलियों से दाने को विमुक्त किया जाता है। ठीक है, विमुक्त किया जाता है, ये कहा जाता है। ठीक है, so this is known as threshing. और कंबाइन नामक एक मशीन होती है जिसमें हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग और थ्रेशिंग, जिसमें हार्वेस्टिंग और थ्रेशिंग दोनों एक साथ की जाती है। ठीक है, दोनों एक साथ की जाती हैं। तो हार्वेस्टर और थ्रेशर दोनों का काम करता है, जो दोनों को कंबाइन करते हैं। ठीक, चल इसके बाद विनोइंग की जाएगी। विनोइंग की जाएगी, जो आपने देखा होगा जो सूप से करते हैं, है ना, जिसको सूप कहते हैं, है ना, इस तरीके से जो होती है, है ना, जिसको सूप का नाम दिया जाता है, ये क्या है? That is winnowing. Grain and chaff को अलग करना, है ना, भूसी और अनाज को अलग करना, जो सूप के माध्यम से किया जाता है, this is known as winnowing. इसको हम विनोइंग का नाम देते हैं। ठीक है, हम्म, चलो अब आ जाओ स्टोरेज पे। तो स्टोरेज में जाहिर सी बात है कि आप गीला अनाज स्टोर करना चाहोगे? क्या आप गीला अनाज स्टोर करना चाहोगे? बिल्कुल भी नहीं, है ना। गीला अनाज कोई भी नहीं स्टोर करेगा, क्योंकि आपको पता है इतनी साइंस, इतनी बायो सबको आती है, पूरी दुनिया को आती है कि अगर आप ऐसा करेंगे तो वहां पे बहुत सारे फंगस भी ग्रो हो सकते हैं, है ना। हाँ, छठ में जो यूज करते हैं रंजन, ठीक है, तो बहुत सारे फंगस भी ग्रो हो सकते हैं, ठीक है। तो सारी सारी इन चीज़ों से बचने के लिए जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, सूक्ष्म जीव हैं, ताकि वो अटैक ना करें, क्योंकि जब भी कोई चीज़ गीली होती है तो वहाँ पे ह्यूमिड एनवायरनमेंट में फंगस बहुत तेज़ी से ग्रो करता है, ठीक है। फंगस, स्पेशली फंगस, सब माइक्रो ऑर्गेनिज्म में फंगस जो है, जो कवक है, वो बहुत तेज़ी से ग्रो करता है जहां पर उसको नमी मिल जाएगी। इसीलिए आपने जो भी क्या किया, आपने जो भी फल काटा, उसको अच्छे से धूप में सुखाया जाता है, है ना। उसको बहुत अच्छे तरीके से धूप में सुखाया जाता है ताकि उसमें किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक नहीं हो, और उसके बाद उसको स्टोर किया जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या किया जाता है, उसको स्टोर किया जाता है, या तो बोरे के बैग में और फिर बड़े बड़े कमरे में इनको क्या कर दिया जाता है, एक जगह पर रख दिया जाता है, ठीक है। नहीं तो क्या प्रयोग किया जाता है, granaries and silos, granaries and silos, ठीक है, ओके। हम्म, जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट से बताओ, डन है? कुछ है ही नहीं इसमें बताने को, बहुत बहुत सिंपल, बहुत बहुत इजी है, जल्दी से बताइए। हम्म <clears throat> लाडला स्टूडेंट शिवम, यस, नीम की पत्ती का भी उपयोग करते हैं, बिल्कुल अजय, बिल्कुल सही बात है ना। नीम जो होता है वो बहुत ज्यादा गुण होता है नीम के अंदर, तो नीम जो होता है वो बहुत गुणकारी गुणकारी होता है, सब जीवाणुओं से रक्षा करता है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होते हैं इसमें, है ना, इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होते हैं। तो नीम का प्रयोग, नीम के जो पत्ते जो सूख जाते, नीम के जो पत्ते सूख जाते हैं ना, उनका भी प्रयोग किया जाना चाहिए, ठीक है, डन, ओके, बहुत बहुत बढ़िया। आज का सेशन थोड़ा सा शॉर्ट रख रही हूं मैं, क्योंकि थोड़ी सी मुझे दिक्कत महसूस हो रही है। चलिए, चैप्टर तो खत्म हो गया आपका, आज थोड़ा सा मैं 20 मिनट पहले आप लोगों को छोड़ रही हूँ। कल चैप्टर नंबर 2 करेंगे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में, ठीक है। चलिए, thank you so much, bye bye, good night, good night.